मंगलवार को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटर का परिणाम घोषित कर दिया है। घोषित परिणाम में औरंगाबाद के छात्रों का जलवा रहा है। कॉमर्स में औरंगाबाद की सौम्या शर्मा और रजनीश पाठक ने 445 में से 445 यानी पंचानवे प्रतिशत अंक लाकर पूरे बिहार में संयुक्त रूप से पहले स्थान पर रहे हैं। वहीं तनुजा सिंह ने चार सौ चौहत्तर अंक लाकर दूसरा स्थान पाया। विधि कुमारी और सोनम कुमारी ने 478 अंक लाकर संयुक्त रूप से चौथे स्थान पर रहे। इसके साथ ही साइंस स्ट्रीम में दाऊदनगर के शुभम चौरसिया ने चार सौ बहत्तर नंबर लाकर राज्य भर में दूसरा स्थान प्राप्त किया है।
आपकी फिटनेस का राज क्या है?
एशवेल रस ये एक ही बॉटल में है। Stress, weakness, acidity, obesity, hair fall, skin की हर परेशानियों का एक ही हल। Ashwell life, diabetes free life.
Students ने तो टॉप कर लिया, पर लाख टके सवाल का ये है कि क्या कॉलेज में टॉप कराने लायक टीचर्स हैं? जवाब नहीं है। यही कारण है कि इन बच्चों को पढ़ाने वाली कोचिंग संस्थान सफलता का क्रेडिट ले रहा है। दरअसल जिस कॉलेज ने बिहार इंटर कॉमर्स एग्जाम 2023 में पूरे के पूरे पांच स्टेट टॉपर्स दिए, उस कॉलेज में वाणिज्य विभाग का हाल बहुत बुरा है। यहाँ महज तीन फैकल्टीज के सहारे कॉमर्स इंटर की स्नातक की पढ़ाई हो रही है। आश्चर्य की बात यह है कि इंटर कॉमर्स में छात्र टॉप भी कर रहे हैं। सभी टॉपर से हुई बातों का यही है कि भले ही उनके टॉप करने से कॉलेज का नाम हो रहा हो, लेकिन उनके टॉपर बनने के पीछे उनकी कोचिंग की पढ़ाई है। इस बात को टॉपर्स ने खुलकर स्वीकार भी कर लिया है। अपने टीचर्स को सफलता का श्रेय भी दे दिया है। जो भी टॉपर्स हैं वो शहर के दो अलग-अलग कोचिंग संस्थानों के छात्र हैं, लिहाजा इन कोचिंग संस्थान के संचालक तुलित शब्दों में क्रेडिट भी ले रहे हैं। कोचिंग संचालक धीरज सिंह कहते हैं कि सभी पांच इंटर कॉमर्स टॉपर शहर के सच्चिदानंद सिन्हा कॉलेज के छात्र रहे हैं। इनमें से चार ने उनके कोचिंग से इंटर कॉमर्स की पढ़ाई की है। इन टॉपर्स में joint state topper one Saumya Sharma, Rajneesh Pathak state topper two, Tanuja Singh joint state topper four, Vidhi Kumari और सोनम कुमारी भी शामिल है।
उन्होंने कहा है कि ये सभी स्टूडेंट्स बहुत मेहनती हैं, इन्होंने जमकर परिश्रम कर कर यह सफलता हासिल की है। उन्होंने उनकी कोचिंग के अन्य टीचर्स से भी इन्हें टॉपर लायक बनाने में कोई कसर बाकी नहीं रखी है। स्टूडेंट्स के टॉप करने का क्रेडिट तो उन्हें छात्र ही दे रहे हैं, साथ ही टीचिंग के क्षेत्र में उनका कोचिंग एक ब्रांड के रूप में स्थापित हो रहा है। जिस सच्चिदानंद सिन्हा कॉलेज के नाम पर इन छात्रों ने टॉप किया है, वहां संसाधनों और टीचर का घोर अभाव है। कॉमर्स विभाग अपना भवन नहीं है, रेगुलर टीचर्स नहीं है, फैकल्टी फैकल्टी से काम चलाया जा रहा है। मात्र तीन फैकल्टीज कॉमर्स विभाग में मौजूद हैं। इनमें एक अनिल सिंह खुद कॉमर्स कोचिंग चलाते हैं। टॉपर्स में आधे उनके ही कोचिंग के छात्र हैं। कॉलेज में कर्मियों को प्रभारी प्राचार्य अरविंद सिंह भी स्वीकार करते हैं। उन्हें सरकार और विश्वविद्यालय प्रशासन से बेहतर की उम्मीद है। टॉपर्स को मिली सफलता का क्रेडिट 50-50 के अनुपात में अपने कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को देते हैं। तो बता दें कि आखिर ये गजब का रिजल्ट है। जिस कॉलेज से पांच बच्चे स्टेट टॉपर रहे हैं, उस कॉलेज में महज तीन शिक्षक कॉमर्स विभाग में बच्चों की पढ़ाई करवा रहे हैं।